Hello everyone, welcome back to my channel. मैं हूं पूजा और कैसे हैं आप सब। सो गाइज I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। आज का वीडियो होने वाला है सुपर डुपर अफोर्डेबल कलेक्शन के साथ। सारी शॉपिंग की है मैंने flipkart से। flipkart की भी काफ़ी रिक्वेस्ट रहती है, आप लोग काफ़ी डिमांड करते हो, क्योंकि मैंने खुद ने ये नोटिस किया है कि flipkart पे जो पीसेस आपको मिलते हैं ना, एक तो उनके प्राइसेस काफ़ी कम रहते हैं, दूसरा वहाँ पे वैरायटी ज़्यादा मिल जाती है, क्वालिटी भी जो है काफ़ी अच्छी मिलती है। आज का पूरा कलेक्शन होने वाला है अंडर फाइव हंड्रेड रुपीज़। बहुत ही सुंदर सुंदर पीसेज हैं। टोटल 11 आउटफिट आपको इसमें देखने को मिलेंगे, जिन्हें आप अच्छे से किसी भी टाइम अच्छे से वेयर कर सकते हो। सारे के सारे अच्छे फैब्रिक अच्छी क्वालिटी के साथ रिसीव हुए हैं। इन सभी प्रोडक्ट्स के, अ, लिंक्स आपको मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। जो भी आपको अच्छा लग रहा है आप इजीली जाके चेकआउट कर सकते हो। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस, स्किन टैग से रिलेटेड काफ़ी सारी क्वेरीज मैंने देखी है, आप लोगों को काफ़ी सारे डाउट्स थे, तो वीडियो के एंड में मैंने सारे डाउट्स जो है उसके अंदर लिए हैं। जो भी आपकी क्वेरी रहेगी उसमें आपको क्लियर हो जाएगा। तो अगर आपको स्किन टैग से रिलेटेड कुछ भी जानकारी लेनी है तो आपको वीडियो को एंड में देखना है। फर्स्ट होने वाला एक बहुत ही प्यारी सी Kurti का ऑप्शन, जो कि एक सिंगल Kurti है और मुझे बहुत सुंदर रिसीव भी हुई है। इसे आप ज़रूर ट्राई करना। अगर आप ये कलर थोड़ा भी पसंद करते हो ना तो बहुत अच्छा लगेगा। एक तो इसका कलर, इसका पूरा वर्क बहुत सुंदर मुझे मिला है। तो ये है हमारी फर्स्ट Kurti. रेयॉन का फैब्रिक है, ग्रे कलर है इसका, साइज़ है मेरा एल और काफ़ी अच्छे फैब्रिक के साथ आपको ये Kurti मिलेगी। इस प्राइस रेंज में अगर आपको ऐसी Kurti मिल रही तो डेफिनेटली आपको चेकआउट करना चाहिए, क्योंकि इस तरह की कुर्तीज़ वेयर करने पे काफ़ी सुंदर लगती है। यहाँ पे ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट। कलर शेड आप देख सकते हो, एकदम यूनिक, एकदम प्यारा सा है। यहाँ पे राउंड नेक मिल जाएगा, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है। एंड ये है इसके पूरे नेक पे वर्क। वर्क भी काफ़ी अच्छा है, फॉल्स मिरर की डिटेलिंग है, एम्ब्रॉयडरी का वर्क है। जो भी कलर इसके ऊपर यूज़ किया हुआ है वो बहुत सुंदर लग रहा है। वेयर करने पे ये कुर्ता काफ़ी ऑसम लगने वाला है। एंड अंदर की साइड में इन्होंने यहाँ पे अच्छे से फैब्रिक लगा के दिया है, जिसकी वजह से ये आपको इरिटेट नहीं करेगा, आपकी स्किन पे बिल्कुल भी परेशान नहीं करने वाला। ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट। ऑल ओवर कुर्ते में जितना भी आप ये काम देख रहे हो सारा सेल्फ में है, बांधनी का काम है एंड कुछ इस तरह के कलर्स हैं इसके अंदर। कुर्ता बहुत ही प्यारा है। ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट। लेंथ काफ़ी अच्छी होने वाली है। मेरी हाइट फाइव टू है, तो आप टाइम में देख सकते हो कि ये वेयर करने पे कैसी लगेगी। हाँ, मैं थोड़ी सी हील भी वेयर करती हूँ। बैक से कुर्ता हमारा कुछ ऐसा है, ये इसका पूरा बैक पार्ट है। फैब्रिक की क्वालिटी बहुत अच्छी दी है इन्होंने। ये आएगी इसकी स्लीव, थ्री फोर स्लीव है एंड ये पैटर्न आप इसका पैटर्न चेक कर सकते हो, अच्छा है, फैब्रिक भी बहुत प्यारा है। अगर आपको ये कलर अच्छा लग रहा है आप इसे ज़रूर ट्राई करना। इसमें इसके साथ आप वाइट कलर लोगे तो और ज़्यादा खिल के आने वाला है और मुझे ये कुर्ता बहुत प्यारा लगा।
नेक्स्ट कुर्ते की तरफ मूव करने से पहले आप सबसे एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि अगर आप आए हो मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम फर्स्ट टाइम मुझे देख रहे हो, वीडियो थोड़ा भी पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना, वीडियो को लाइक कर देना। आप अपने फैमिली एंड फ्रेंड्स के साथ में मेरा वीडियो शेयर भी कर सकते हो। इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो आप मुझे वहाँ पे भी फॉलो कर सकते हो, वहाँ पे भी अच्छी अच्छी रील्स आपको देखने को मिल जाएगी। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है ये एक ब्राइट रेड कलर की Kurti है, रियॉन का फैब्रिक है एंड अच्छी Kurti है। ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट, कुछ इस तरह का आपको राउंड नेक मिलेगा, छोटा सा we cut भी है एंड ये आएगी इसकी पूरी डिटेलिंग। सीक्वेंस का काम है, फॉल्स मिरर की डिटेलिंग है, वर्क जो है बहुत ही प्रिटी लग रहा है। इसके साथ आप गोल्डन स्कर्ट पेयर करना, एक अच्छा सा दुपट्टा ले लेना, आपका पूरा सूट सेट जो है तैयार हो जाएगा। और अगर आपको सिंपल रखना है तो इसके साथ में गोल्डन कलर का प्लाजो आप ले सकते हो। यहाँ पे अंदर की साइड इसमें भी इन्होंने फैब्रिक लगाया है तो ये आपकी स्किन पे इरिटेट नहीं करेगा। ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट। फ्रंट से सिंपल है, रेयॉन का फैब्रिक है, ट्रांजी नहीं है, मटेरियल की क्वालिटी इन्होंने काफ़ी अच्छी रखी है। ये आता है इसका पूरा फ्रंट पार्ट, लेंथ कुछ इतनी है। इसके स्लिट पे भी इन्होंने छोटा सा ये बॉर्डर बना के दिया है जो कि काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये देखो बैक से हमारी Kurti पूरी प्लेन मिल जाती है। ये इसका पूरा बैक पार्ट आएगा एंड जो इसकी स्लीव आपको मिलेगी वो है थ्री फोर्थ। अगर आप अच्छी सी अफोर्डेबल Kurti ढूंढ रहे हो तो इसमें इन्वेस्ट कर सकते हो। स्लीव के ऊपर भी इन्होंने बॉर्डर बनाया है। कुर्ता बहुत सुंदर है, I think इसके अंदर कलर्स अवेलेबल होंगे। नेक्स्ट होने वाला है एक बहुत ही प्यारे से कुर्ता दुपट्टा बॉटम सेट का ऑप्शन। इसका कलर शेड काफ़ी अच्छा है, इसका पैटर्न बहुत अच्छा है और जब भी आप इसे पहनोगे ना आप बहुत कंफर्टेबल रहने वाले हो। ये मैंने लिया है कुछ ऐसा office wear daily wear option है, इसे आप बहुत अच्छे से इंजॉय करोगे जब भी इसे पहनोगे। रियॉन का फैब्रिक है एंड यहाँ पे लिया है मैंने साइज़ एल, तो ये इसका पूरा कलर आ जाता है। कलर अपने आप में ही काफ़ी सुंदर है, लेवेंडर शेड आपको मिल जाएगा। वी नेक है, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है। जितना भी आप ये फ्लोरल पैटर्न देख रहे हो सारा का सारा सेल्फ में है, प्रिंटिंग का वर्क इसके ऊपर नहीं है, तो आप इसे अच्छे से वॉश कर सकते हो, इसे जितना मर्जी चाहे यूज़ कर सकते हो। इसके नेक पे जो इन्होंने ये अलग से फैब्रिक लगाया, बॉर्डर बनाया, वो भी काफ़ी सुंदर लग रहा है। ये है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट। लेंथ की बात करी जाए तो लेंथ इसकी काफ़ी परफेक्ट होने वाली है, शॉर्ट लेंथ के साथ आपको ये नहीं मिलेगा। ये है इसकी स्लीव, थ्री फोर्थ आपको स्लीव मिल जाती है। यहाँ पे इन्होंने बॉर्डर क्रिएट किया एंड कुछ इस तरह की क्रोशिया लेस लगाई है। कलर कॉम्बिनेशन जो इन्होंने यूज़ किया है वो बहुत अमेजिंग लग रहा है। एंड ये आएगा इसका पूरा फ्रंट पार्ट, ये देखो पूरा फ्रंट कुछ ऐसा है, ये इसका पूरा बैक पार्ट आ जाएगा। इसके साथ मिला है मुझे ये बॉटम, फुल्ली इलास्टिकेटेड बैंड है, ये देखो, एंड इसमें आपको पॉकेट नहीं मिलेगी। ये आएगा इसके बॉटम का पूरा साइज़। इसको भी वेयर करने पे आप काफ़ी कंफर्टेबल रहोगे। रियॉन का फैब्रिक है और अच्छा मटेरियल इन्होंने यूज़ किया है, ये भी ट्रांजी नहीं रहने वाला। इसके साथ मिला है आपको ये कॉटन मटेरियल के दुपट्टा। तो यहाँ पे जो इसका पूरा बेस आ जाता है वो कुछ ऐसा है। इसकी विड्थ आपको दिखाती हूँ सबसे पहले। ये इसकी पूरी विड्थ है, ये आएगी इसका पूरा बेस कुछ ऐसा। ये देखो सारा सेल्फ में वर्क है, लेंथ और इसकी विड्थ एकदम परफेक्ट होने वाली है। इसे भी आप ज़रूर ट्राई करना अगर आपको एक अच्छा अफोर्डेबल पीस चाहिए तो। सो गाइज़ ये जो कुर्ता मैंने वेयर किया हुआ है ये मैंने मीशो से परचेज़ किया था। बहुत अच्छी क्वालिटी का मुझे मिला है एंड इसे इतने सारे लोगों ने परचेज़ किया। इंस्टाग्राम जो है इस कुर्ती से रिलेटेड मेरा भर गया है क्योंकि बहुत सारे लोगों ने कहा कि पूजा हमने ये वाला कुर्ता परचेज़ किया है। ये कुर्ता है ही बहुत सुंदर, प्योर कॉटन का फैब्रिक है एंड दिखने में भी देखो कितना प्यारा कलर कॉम्बिनेशन है इसका। ब्लैक कलर का कुर्ता है, सुपर डुपर कंफर्टेबल है और अफोर्डेबल भी है। तो अगर आप इसे लेना चाहो आप ट्रायल में देख सकते हो कितना ब्यूटीफुल कुर्ता है, कंफर्टेबल है, बहुत प्यारा मटेरियल है इसका। तो इसका लिंक भी दे दिया है मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, आप चेकआउट कर सकते हो। नेक्स्ट जो कुर्ता है वो है ये, यहाँ पे कुर्ता एंड बॉटम का सेट है। इसमें आपको कलर ऑप्शंस देखने को मिल जाएँगे। साइज़ इसके अंदर भी मैंने एल लिया है एंड इसका फैब्रिक जो है आपको लीवा का मिलेगा। लीवा एक बहुत ही अच्छा मटेरियल माना जाता है, रेयॉन जैसा ही है। तो ये है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट, राउंड नेक मिल जाता है, कुछ इस तरह की डिटेलिंग है। आप इसकी डिटेलिंग देख सकते हो। यहाँ पे काफ़ी प्यारे प्यारे से कलर्स ऐड किए हुए हैं, सीक्वेंस का काम है। यहाँ पे बहुत प्यारे से फ्लावर्स बनाए हुए हैं, यहाँ पे ट्रायंगल लेस भी लगी हुई है। ये देखो कुछ ऐसा ऑल ओवर कुर्ते में जितना भी काम देख रहे हो ना, ये वाला प्रिंटिंग का है और बहुत अच्छे से किया हुआ है। तो ये हमारी कुर्ती का पूरा फ्रंट पार्ट आएगा। वेयर करने पे कुर्ता काफ़ी सुंदर लगने वाला है, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है। ये है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट, फैब्रिक बहुत अच्छा होने वाला है। ये इसका पूरा बैक पार्ट आ जाएगा। स्लीव आपको मिल जाएगी इसकी थ्री फोर्थ। इसके साथ मिला है ये वाला बॉटम, कलर सेम है, थोड़ा सा पैटर्न चेंज है। ये देखो कुछ ऐसा एंड इसके अंदर आपको पॉकेट नहीं मिलेगी, इसमें पॉकेट नहीं है। साइज़ मैं आपको दिखा देती हूँ, साइज़ आपको कुछ इतना मिलने वाला है। साइज़ भी काफ़ी ठीक है। यहाँ पे इस तरह के मोटिव्स बने हुए हैं एंड ये जो इसका पूरा आसन आएगा वो कुछ ऐसा। मैं थोड़ा परेशान हो रही थी अपने बालों से तो मैंने उन्हें टाई कर लिया। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो होने वाला है एक सुपर डुपर अफोर्डेबल कुर्ती का। बहुत सुंदर सी कुर्ती है और बहुत प्यारी मुझे रिसीव भी हुई है। तो यहाँ पे ली है मैंने ये वाली कुर्ती। आप इसका कलर कॉम्बिनेशन देखो कितना प्यारा है, कितनी अच्छी लगेगी ये कुर्ती वेयर करने पे और इसका पैटर्न, इसका पूरा लुक काफ़ी सुंदर आने वाला है। तो मैं इसे दिखाने से पहले ही बोलूँगी आप इसे ज़रूर ट्राई करना। इतना सुंदर कुर्ता वो भी इस प्राइस रेंज में लेना बनता है। तो यहाँ पे लिया है मैंने साइज़ एल एंड ये मिला है मुझे कुछ ऐसा। रियॉन का फैब्रिक है, फैब्रिक की क्वालिटी काफ़ी अच्छी होने वाली है। यहाँ पे आपको राउंड नेक देखने को मिलेगा एंड कुछ इस तरह का पैटर्न है, सीक्वेंस का काम है और बहुत छोटे छोटे से सीक्वेंस लगाए हुए हैं। इस कलर के साथ में सारा वर्क अमेजिंग लग रहा है। तो यहाँ पे आपको ट्रायंगल लेस का वर्क भी मिल जाएगा। ये है हमारी कुर्ती का पूरा फ्रंट पार्ट, कुछ ऐसी लगती है फ्रंट से, बैक से हमारा कुर्ता कुछ ऐसा लगता है।
इसके साथ आप वाइट कलर का बॉटम पेयर करना आप बहुत सुंदर लगोगे। यहाँ पे जो इसकी स्लीव है वो आपको मिल जाएगी थ्री फोर्थ के। लेंथ की बात करी जाए तो इसकी लेंथ आपको इतनी मिल जाएगी, एकदम परफेक्ट लेंथ के साथ मिलेगा। कुर्ता वेयर करने के बाद सुपर लगने वाला है। इसे आप ऑफिस में भी वेयर कर सकते हो क्योंकि कलर शेड इसका काफ़ी ज़्यादा सटल है और अच्छा पीस है, तो इसे आप ज़रूर ट्राई करना। मुझे तो Kurti बहुत पसंद आई। नेक्स्ट जो ऑप्शन आपके साथ में शेयर करूंगी वो होने वाला है ब्लैक एंड वाइट कॉम्बिनेशन में कुर्ता एंड बॉटम का सेट। इसमें दुपट्टा नहीं मिलेगा पर सेट ये भी काफ़ी खूबसूरत है और इस प्राइस रेंज में अगर आपको ये मिलता है तो हमें ले लेना चाहिए। प्राइस के अकॉर्डिंग बहुत प्यारा पीस है। कॉटन मटेरियल में आपको एक कुर्ता एंड बॉटम सेट मिलने वाला है। ये देखो इस तरह का पैटर्न है। सबसे पहले कुर्ता दिखाती हूँ। साइज़ है मेरा इसके अंदर एल एंड इसे लिया था मैंने मिर्ची फैशन ब्रांड से। आप इस ब्रांड से परचेजिंग कर सकते हो बिना किसी डाउट। ये एक ऐसा ब्रांड है जो कि सुपर अफोर्डेबल है और इनके फैब्रिक की क्वालिटी अमेजिंग होती है। बहुत अच्छा मटेरियल ये यूज़ करते हैं। तो ये आएगा हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट। कलर कॉम्बिनेशन देखो कितना सुंदर है। यहाँ पे राउंड नेक है, कुछ इस तरह की डिटेलिंग है जो कि काफ़ी सुंदर लग रही है। यहाँ पे आपको बहुत प्यारा सा वर्क मिल जाएगा, ट्रायंगल लेस लगी हुई है, वाइट एंड ब्लैक। यहाँ पे भी आप देखो कितना प्यारा सा काम किया हुआ है, सेल्फ में वर्क है सारा। ये आएगा हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट, ये कुछ ऐसा, ये देखो। एंड बैक से हमारी Kurti जो है कुछ ऐसी लगती है। ये इसका पूरा बैक पार्ट आने वाला है। इसकी स्लीव आपको मिल जाएगी थ्री फोर्थ। ये इसकी स्लीव है। यहाँ पे भी इन्होंने कुछ इस तरह का वर्क करके दिया है। काम बहुत सुंदर है, बहुत प्यारा कुर्ता सेट। लेंथ भी इसकी काफ़ी अच्छी है। इसके साथ जो बॉटम मिला है मुझे वो है ये बॉटम आपको मिल जाएगा फुल इलास्टिकेटेड बैंड के साथ में, ये देखो। एंड इसमें आपको वन साइड पॉकेट भी मिल जाती है। पॉकेट का साइज़ यहाँ तक आता है, एकदम कंफर्टेबल साइज़ है, अच्छे से आ जाएगा। जिगजैग पैटर्न बना हुआ है। ये है इसके पूरे बॉटम का साइज़, ये देखो। इसका जो पूरा आसन है वो भी एकदम परफेक्ट साइज़ के साथ आपको मिलेगा। तो ये सेट भी मैं हाईली रिकमेंड कर रही हूँ। ये लिया है मैंने कुछ ऐसा साइज़, इसके अंदर भी मैंने एल लिया है। इसके आ, ये आपको एक सिंगल Kurti का ऑप्शन मिलेगा, साइज़ एल है मेरा। यहाँ पे Kurti कुछ ऐसी लगती है। इसके साथ आप वाइट ले सकते हो, ब्लू ले सकते हो एंड नेवी ब्लू भी आप इसके साथ में कैरी कर सकते हो क्योंकि इसमें दो तीन कलर्स देखने को मिल रहे हैं। यहाँ पे राउंड नेक है, वाइट कलर है। वाइट कलर की कुर्तीज़ काफ़ी अच्छी लगती है। बेस्ट पार्ट इसका ये है कि वाइट शेड है पर इसके ऊपर जितना भी काम है इसके वजह से ये ट्रांजी नहीं रहने वाला और आप अच्छे से इसे कैरी कर पाओगे। आपको अनकंफर्टेबल फील नहीं होगा, आप अच्छे से पहन पाओगे, ट्रांजी नहीं रहेगा। तो ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट। यहाँ पे राउंड नेक है, छोटा सा we cut है और इसके ऊपर नेवी ब्लू थ्रेड से पूरा काम किया हुआ है। यहाँ पे सीक्वेंस का काम आपको मिल जाएगा। ये है हमारी Kurti का पूरा फ्रंट पार्ट।
बैक से जो कुर्ता है कुछ ऐसा लगेगा एंड जो इसकी स्लीव है वो आपको मिल जाएगी थ्री फोर्थ। ये इसकी स्लीव है, यहाँ पे ट्रायंगल लेस है। आपको थोड़ी भी पसंद आ रही है तो इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। आप जल्दी से जाओ और जल्दी से चेकआउट करो। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो है ये, इस तरह का मैंने ग्रीन कलर ऑर्डर किया है। आप इसका वर्क देखो, ये भी अनारकली Kurti है। साइज़ मेरा इसके अंदर एल है, रियॉन का फैब्रिक है और फैब्रिक इसका भी काफ़ी अच्छा दिया इन्होंने। ये है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट, बहुत ही प्यारा सा फ्लोरल पैटर्न बना हुआ है इसके ऊपर। यहाँ पे राउंड नेक है, बहुत प्यारी डिटेलिंग है। ये देखो, यहाँ पे आपको फॉल्स मिरर का काम मिल जाएगा, सीक्वेंस का काम मिल जाएगा एंड इस स्क्रीन के साथ में ये जो इन्होंने बेज कलर का काम करके दिया है वो बहुत अच्छा लग रहा है। इसमें भी अंदर की साइड में फैब्रिक लगाया हुआ है और जिसकी वजह से ये आपके स्किन पे इरिटेट नहीं करेगा। ये आएगा हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट। ये देखो, यहाँ पे आपको स्टार्ट हो जाएगी गैदरिंग्स। यहाँ पे इस तरह का कलियों वाला पैटर्न है और ये लेस लगाई हुई है। ऑल ओवर कुर्ते में सेल्फ में सारा फ्लोरल पैटर्न बना हुआ है जो कि इस कलर के साथ में काफ़ी ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ये आएगा हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट। फ्लेयर का साइज़ होने वाला है। फ्लेयर इसका काफ़ी ज़्यादा ह्यूज है और अच्छे फैब्रिक के साथ मिलेगी, ट्रांसी नहीं रहेगा और कंफर्टेबल मटेरियल है। आप इसे समर्स में अच्छे से वेयर कर सकते हो। नेक्स्ट मैं आपके साथ में शेयर करूँगी येलो कलर का कुर्ता एंड बॉटम सेट। इसके अंदर दुपट्टा नहीं है तो इसके साथ आप वाइट भी ले सकते हो, येलो भी ले सकते हो। इसका फैब्रिक बहुत प्यारा है, साइज़ इन्होंने मुझे एल ही भेजा है। कलर शेड इतना अच्छा है, वाइट और येलो का कॉम्बिनेशन है, कंफर्टेबल मटेरियल है, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है। सारा का सारा वर्क जो है सेल्फ में। मुझे ये कुर्ता सेट बहुत पसंद आया। प्राइस के अकॉर्डिंग तो सुपर्ब सेट आपको मिलने वाला है। यहाँ पे राउंड नेक है एंड कुछ इस तरह का सीक्वेंस का काम है इसके पूरे ही योक पार्ट पे। काफ़ी सुंदर तरीके से किया हुआ है, अच्छे से पूरा डिज़ाइन इन्होंने बनाया हुआ है और बहुत प्यारा सा पैटर्न क्रिएट किया हुआ है। अंदर की साइड में अगेन आप ये देखो, अंदर फैब्रिक है तो ये जो सीक्वेंस का काम है आपको परेशान नहीं करेगा, ट्रांजी भी नहीं रहेगा। ये है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट। लेंथ इसकी भी काफ़ी अच्छी रहने वाली है। ये इसका पूरा फ्रंट पार्ट आ जाएगा। बैक से हमारा कुर्ता कुछ ऐसा है एंड जो इसकी स्लीव आपको मिलेगी वो है थ्री फोर्थ। यहाँ पे भी ये बॉर्डर है तो है ना, बहुत ही सुंदर सा सेट और अच्छा भी लगेगा पहनने पे। इसके साथ मुझे मिला है ये bottom, bottom full elasticated band के साथ, वाइट येलो का कॉम्बिनेशन है, जिगजैग पैटर्न बना हुआ है, फैब्रिक इसका बहुत अमेजिंग है, बहुत कंफर्टेबल। ये इसका पूरा साइज़ आ जाएगा। ये देखो एकदम परफेक्ट साइज़ है, हाईली रिकमेंड कर रही हूँ। नेक्स्ट जो ऑप्शन है वो आपको मिलेगा कुछ ऐसा। ये मैंने ली थी अनारकली Kurti. कलर आप ये देखो कुछ ऐसा लिया है, कलर शेड इसका भी अच्छा है। और ये देखो जितना भी काम देख रहे हो ना, सेल्फ में काम है, प्रिंटिंग का वर्क नहीं है, तो बिना किसी डाउट के जितना मर्जी वॉश करो कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। यहाँ पे मैंने लिया है साइज़ एल, साइज़ एल ही मुझे रिसीव हुआ है। कलर शेड इसका बहुत प्यारा लग रहा है मुझे। यहाँ पे राउंड नेक है एंड यहाँ पे अगेन आपको सीक्वेंस का काम और बहुत ही अच्छा सा प्यारा सा वर्क मिल जाएगा योक पार्ट।
तो ये आता है हमारे कुर्ते का पूरा फ्रंट पार्ट। छोटे छोटे से इस तरह के आपको मोटिव्स देखने को मिलेंगे। थोड़ा सा स्पार्कल का काम भी है इसके ऊपर। कलर शेड बहुत अच्छा है और ये देखो पहनने पे ये पीस बहुत सुपर्ब लगने वाला है। तो ये इसका पूरा फ्रंट पार्ट आ जाता है। लेंथ इसकी काफ़ी अच्छी है। बैक से हमारा कुर्ता कुछ ऐसा लगेगा। ये इसका पूरा बैक पार्ट है। रियॉन का फैब्रिक है, बिल्कुल भी ट्रांजी नहीं है। मटेरियल की क्वालिटी इन्होंने सुपर्ब दी है। ये इसकी स्लीव मिल जाएगी। यहाँ पे भी इन्होंने ट्रायंगल लेस लगा के दी है। इसका फ्लेयर आपको दिखा देती हूँ। यहाँ से स्टार्ट हो गया इसका फ्लेयर। ये देखो कुछ इतना फ्लेयर मिलेगा, बहुत अच्छा डिसेंट फ्लेयर है। इसके फैब्रिक में एक अच्छी सी थिकनेस है, बिल्कुल भी चीप सा मटेरियल नहीं है। मटेरियल इसका काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट होने वाला है। इसका लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में। नेक्स्ट जो ऑप्शन है, ये इसका प्राइस मुझे जहाँ तक याद आ रहा है फाइव हंड्रेड से थोड़ा सा मैंने ऊपर दिया था, कुछ बीस तीस रुपये ज़्यादा दिए होंगे। बाकी ये सेट भी कॉटन मटेरियल में मुझे मिला। साइज़ मेरा इसके अंदर भी एल है, यहाँ पे राउंड नेक है। कलर पैटर्न काफ़ी अच्छा है, ग्रीन और येलो का मिक्सचर जो कलर आएगा ना वो बन के आया हुआ है। इसके ऊपर ये इसका पूरा योक पार्ट आ जाता है। डिसेंट पीस है, ऑफिस में अच्छे लगेंगे, डेली में अच्छे लगेंगे। यहाँ पे इस तरह की इन्होंने लेस भी लगाई है। ऑल ओवर कुर्ते में जितना भी वर्क देख रहे हो सेल्फ में है, प्रिंटिंग का वर्क नहीं है। और काफ़ी अच्छा सा कलर कॉम्बिनेशन इन्होंने यूज़ किया है। पहनने पे बहुत प्यारा लगेगा, बहुत डिसेंट लुक आपको देगा। ये है हमारी कुर्ती का पूरा फ्रंट पार्ट। फ्रंट से हमारा कुर्ता कुछ ऐसा लगता है। लेंथ भी इसकी काफ़ी ठीक है, ट्रांजी नहीं है। बैक है इसका कुछ ऐसा एंड इसकी स्लीव आपको मिल जाएगी थ्री फोर्थ। यहाँ पे इन्होंने ये ऑर्गेन्जा का फैब्रिक लगा के दिया है, ये बॉर्डर क्रिएट की है एंड यहाँ पे वाइट कलर की लेस। तो सेट पे थोड़ा सा काम इन्होंने करके दिया जो कि काफ़ी सुंदर लग रहा है। इसके साथ मुझे मिला है ये वाला बॉटम। बॉटम आपको मिल जाएगा फुल्ली इलास्टिकेटेड बैंड के साथ में। इसमें पॉकेट नहीं है, अगेन कॉटन का मटेरियल है। ये आएगा इसके पूरे बॉटम का साइज़। छोटा छोटा सा पैटर्न बना हुआ है, काफ़ी सुंदर सा। और कलर कॉम्बिनेशन जो इसने यूज़ किया हुआ है सेलर ने, बहुत अच्छा किया हुआ है। इसके साथ मुझे मिला है ये दुपट्टा। दुपट्टा मिलेगा आपको कॉटन के मटेरियल में, बहुत प्यारा सा पतला सा फैब्रिक है, समर्स में काफ़ी अच्छा रहने वाला है। ये है हमारी हमारे दुपट्टे की पूरी विड्थ, ये कुछ इतनी। आप इसका कलर कॉम्बिनेशन देख सकते हो। ये आएगा इसका पूरा बेस। बीच में से देखो कितना प्यारा पैटर्न क्रिएट किया हुआ है। ये इसका पूरा साइज़ है, लेंथ और इसकी विड्थ जो है काफ़ी परफेक्ट होने वाली है। तो इस सेट को भी आप ट्राई कर सकते हो। इस प्राइस रेंज में अगर आपको इतना प्यारा कुर्ता मिल रहा है ना तो ले लेना चाहिए। सो गाइज अब बात करेंगे स्किन टैग्स की। स्किन टैग्स क्या होते हैं? स्किन टैग्स जो है बहुत बड़ी चीज़ नहीं है। आपके फेस पे, नेक पे जो है छोटे-छोटे से मस्से हो जाते हैं, जैसा कि बहुत लोगों ने देखा होगा। मेरे फेस पे यहाँ आईज़ पे हो गए थे दो और यहाँ पे तीन चार हो गए थे, इधर भी थे और इधर भी थे, तीन चार इधर और तीन चार इधर, और नेक पे भी थे। तो मुझे जब लगा कि चलो डॉक्टर से पूछते हैं कि क्या है, ये क्यों हो रहे हैं, तो मैं डॉक्टर के पास गई और मैंने उनसे पूछा, तो उन्होंने मुझे यही बोला कि इसका कोई रीज़न नहीं है क्यों होते हैं, ये हो जाते हैं कुछ लोगों को। उन्होंने मुझे कहा कि आपको इसे रिमूव करवा लेना चाहिए ताकि जो है ज़्यादा बड़े नहीं और वो अच्छे से रिमूव हो जाए और स्पॉट ना छोड़े। तो उसमें क्या होता है, जब आप डॉक्टर के पास जाते हो, एक कोई भी अच्छा डर्मेटोलॉजिस्ट जो भी आपके आसपास है, आप उनसे जाके कंसल्ट कर सकते हो। इसमें होता ये है कि आप डॉक्टर के पास जाओगे, वो देखेंगे अच्छे से कि क्या साइज़ है, कैसे हैं, वो एक बार आपको अच्छे से देख लेंगे। फिर जब भी आप उनसे अपॉइंटमेंट लोगे, जो प्रोसीजर का अपॉइंटमेंट लोगे, रेडियो फ्रिक्वेंसी करते हैं वहाँ पे, आपके फेस पे या फिर जहाँ पे भी आपको हो रखा है स्किन टैग की प्रॉब्लम, उसके ऊपर वो एक नम क्रीम लगा देते हैं, सुन कर देते हैं उस एरिया को थोड़ा सा, ताकि अगर वो आपके स्किन पे उसे बर्न करें तो वो आपको पेन ना करे और आपको पता ना चले। तो पेनलेस प्रोसीजर है, आपको बिल्कुल पता नहीं चलेगा, दर्द बिल्कुल नहीं होगा। मेरे फेस पे उन्होंने किया था, आइज़ पे किया था, तो एक छोटा सा पेन जैसा होता है, उससे हल्का हल्का वो उसको बर्न करते हैं, बिल्कुल पता नहीं चलता है। वो क्रीम ऐसी होती है जो कि आपको दर्द नहीं होने देती है। और आधा घंटा जो है उस क्रीम को लगा के रखते हैं, उसके बाद में आधा घंटा जो देखना पड़ता है कि किसके फेस पे या कितना ज़्यादा है, ज़्यादा है तो थोड़ा ज़्यादा टाइम लग जाएगा, दो चार है तो कम टाइम लगेगा। तो उन्होंने मुझे आधे घंटे के लिए नम क्रीम लगाया, उसके बाद में फिर उन्होंने ये सारा जो प्रोसीजर है वो किया, हल्का हल्का जलाया उसको और मैं ठीक थी। उसके बाद में भी उन्होंने मुझे उसके ऊपर काफ़ी सारे ऑइंटमेंट जो है अच्छे से लगा दिया और घर भेज दिया था। मेन ये रहता है कि वो आफ्टर ट्रीटमेंट क्या करते हैं, एक तो तीन या चार दिन के लिए, हाँ मुझे पाँच दिन के लिए उन्होंने पानी लगाने के लिए मना कर दिया था कि पानी की एक बूंद भी नहीं लगानी है। और आपको क्या करना है, मुझे दी थी उन्होंने एक ऑइंटमेंट दी थी, एंटीबायोटिक ऑइंटमेंट दी थी और मुझे सनस्क्रीन दिया था कि सनस्क्रीन आपको हर दो घंटे में अप्लाई करना है। जबकि सच बताऊँ मुझे भी लगा था कि ये सनस्क्रीन क्यों दे रहे हैं, सनस्क्रीन का क्या यूज़ है, मतलब अगर ऑइंटमेंट दो आप रिमूव हो जाएगा, पर जब मैंने इसे यूज़ किया ना तभी पता चला। तो सनस्क्रीन वो देंगे और आपको वो ऑइंटमेंट दे देंगे, तो वो आपको जो ट्यूब है दिन में दो बार लगानी है एंटीबायोटिक वाली, और सनस्क्रीन आपको हर दो घंटे में लगानी है। सनस्क्रीन जो उन्होंने मुझे दी थी वो मेरे लिए मिरेकल बन के आई है वो सनस्क्रीन। मुझे आज तक ऐसी कोई भी सनस्क्रीन नहीं मिली। जबकि मैं बताती हूँ, मैंने अपने पूरे फेस पे कुछ नहीं करवाया, आइज़ पे यहाँ पे थे दो जो कि मुझे पेन करते थे, आँखों में चुभता था, तो वो मुझे लगा कि रिमूव करवाना ही पड़ेगा। यहाँ पे भी चार पाँच थे तो रिमूव था, बाकी फेस पे उन्होंने कुछ नहीं किया। पर सनस्क्रीन लगाने के बाद पता नहीं फेस पे कैसा अच्छा सा ग्लो आता है, और सनस्क्रीन से वाकई मेरे चार पाँच दिन के अंदर ही मेरी स्किन जो है काफ़ी ज़्यादा अच्छी हुई है, बेटर मुझे लग रही है पहले से। तो सनस्क्रीन लगाया करो यारो, सनस्क्रीन लगाना बहुत ज़रूरी है। तो ये तो था उनका प्रोसीजर। तीन चार दिन मैंने पानी नहीं लगाया। फिर जब मैं, अब जब मैं धीरे धीरे पानी यूज़ कर रही हूँ, फेस धो रही हूँ, अपना नेक धो रही हूँ, तो ये जितने भी स्पॉट्स जो उसके ऊपर होता है बर्न करते हैं, उसके ऊपर हल्की सी ब्लैक कलर की स्किन आ जाती है। आप देखोगे एक बार के लिए डर भी लगता है कि नहीं कहीं ऐसा ना हो ख़राब हो जाए, तो वो हल्का बर्न हो जाता है, अपने आप वो स्किन जो है हटती रहती है। जब आप अपना फेस धोगे वो अपने आप हट जाएगी, ना कोई पेन होगा, ना कुछ होगा और ना ही कोई स्पॉट उसके ऊपर छूटेगा। मुझे यही था कहीं ऐसा तो नहीं निशान छोड़ दे, तो कुछ भी नहीं हुआ, मेरा फेस बिल्कुल साफ़ है, जबकि मैं पहले से ठीक लग रही हूँ। आँखों वाला जो है मुझे चुभने लग गया था, तो मुझे ये एक ट्रीटमेंट करवाना पड़ा मजबूरी में। नेक पे अभी भी है, यहाँ पे मैं दूर बैठी हूँ इसलिए नहीं दिख रहा है, और मैंने इसके ऊपर क्रीम लगाया हुआ है अभी। नेक पे है, ये टाइम लेगा क्योंकि इस पर उतना आपको थोड़ा ज़्यादा बार बार मुंह नहीं धोते हैं, जब मुंह बार बार धोते हैं तो वो जल्दी जल्दी निकल जाता है। नेक इतनी जल्दी हम वॉश नहीं करते हैं, तो नेक वाले को थोड़ा टाइम लग रहा है, पर बहुत अच्छा रिजल्ट मुझे मिला है। और अगर आप दिल्ली में रहते हो तो मैं इनका एड्रेस दे दूँगी। मैंने जनकपुरी में करवाया था, एक बहुत ही अच्छे से डॉक्टर हैं। मैंने भी इनका जो रिव्यू है गूगल पे चेक करके ही लिया कि देखो आसपास कौन से डॉक्टर हैं, तो मुझे उनका रिव्यू अच्छा लगा और मैं उनके पास गई और फटाफट से जो भी है सब कुछ हो गया। मेरे जो पैसे लगे थे ट्रीटमेंट में वो था सेवन थाउजेंड रुपीज़ और सनस्क्रीन वगैरह लेने में थाउजेंड रुपीज़ आप एक्स्ट्रा जोड़ लो तो आठ हज़ार रुपये का खर्चा मुझे पड़ा। पर मेरे को जो रिज़ल्ट आए हैं वो बहुत अच्छे मिले हैं। अगर आपको भी स्किन टैग है तो आप जल्दी से रिमूव करवा लो, क्योंकि उनको जितना ज़्यादा बढ़ाओगे वो और ज़्यादा प्रॉब्लम करेगा और दिखने में भी अच्छा नहीं लगता है। बाकी बाद में क्या होता है, इसका कोई इलाज तो है नहीं, तो हमें क्या करना होगा, जैसे मेरे हो गया था तो मुझे इसको इस वाले को तो रिमूव करना ही था। मैंने सुना है होम्योपैथी का इस पर इलाज है, ट्रीटमेंट है, होम्योपैथी आप करवा सकते हो। अगर आप भी दिल्ली में रहते हो, कोई अच्छा होम्योपैथी डॉक्टर का पता है तो उनका एड्रेस मुझे भी दे देना, क्योंकि मुझे भी यही लग रहा है कि अब आ, क्योंकि ये एक ऐसी चीज़ है आपको कभी भी दोबारा भी आ सकती है। अगर जैसे कि मेरे यहाँ पे है, अगर उन्होंने ये वाला रिमूव कर दिया तो आगे पीछे कहीं पे भी दोबारा आ सकता है, वो वाला नहीं आएगा पर आगे पीछे कहीं पे भी आ सकता है। तो इसके लिए हमें होम्योपैथी का ही सहारा लेना पड़ेगा। तो अगर आप किसी को जानते हो दिल्ली में तो मुझे बता देना। और मेरे ख्याल से सारे डाउट्स मैंने क्लियर कर दिए। पाँच दिन तक पानी नहीं लगना है और पाँच दिन तक स्वेटिंग नहीं आनी चाहिए। तो मेरे घर में जो है मेरी मेड थी, उसी ने बेचारी ने खाना वाना बनाया चार पाँच दिन तक और बस चल रहा है, अभी हम थोड़ा गुजारा कर रहे हैं। अभी भी मैंने अपने फेस पे सिर्फ और सिर्फ सनस्क्रीन लगाया, लिपस्टिक लगा ली आज और लाइनर लगा लिया, क्योंकि मेरी आंखों वाला जो है ना वो हट गया, तो मुझे बहुत बहुत ज़्यादा खुशी है। और मैंने लाइनर ज़रूर लगाया, लिपस्टिक लगाई है, फेस पे मैंने कुछ भी नहीं लगाया। ये देखो कुछ भी नहीं लगाया हुआ, मेरी स्किन काफ़ी पहले से अच्छी हुई है। तो अगर आपको ये प्रॉब्लम है तो आप जल्दी से ट्रीटमेंट ले लो। और भी कोई क्वेरी हो तो मुझसे पूछ लेना, मैं कमेंट सेक्शन में आपको बता दूँगी। सो गाइज़ ये था आज का पूरा हॉल वीडियो। I hope आपको आज का वीडियो पसंद आया होगा। मैंने काफ़ी सारे ऑप्शंस आपके साथ में शेयर किए हैं और जो भी आपको पसंद आए प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। So guys thanks for watching my video. Bye bye.